आप लोग ये smartphone देख रहे हो, जी हाँ, ये वही smartphone है जो पूरे Uttar Pradesh में एक करोड़ युवाओं को मिलने वाला है। एंड ये भी कह सकते हो कि ये आपका smartphone नहीं है। ऐसा क्यों? क्योंकि यार smartphone तो आपके पास है, लेकिन कंट्रोल कोई और कर रहा है, तो ये कैसे कह सकते हैं कि ये मेरा smartphone है। गाइस, आज के इस वीडियो में आपके साथ शेयर करने वाला हूँ इस smartphone के कुछ ऐसे प्रॉब्लम के बारे में जो कि बहुत बड़ा है और सबसे ख़राब फ़ोन मुझे ये लगा। और यहाँ पे यार अगर आप इसे यूज़ करना चाहते हो, अगर ये आपको smartphone मिलने वाला है या मिल चुका है और आप इसे यूज़ कर रहे हो, तो मैं आपको एक ही चीज़ कहूँगा, बच के रहना। अगर गवर्नमेंट के हत्थे चढ़ गए तो आप तो गए, क्योंकि गाइस इसके अंदर एक ऐसी प्रॉब्लम है जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। तो चलिए इस कमाल की वीडियो को शुरू करते हैं। ओके सो गाइस, यहाँ पे आप बात करते हैं इस smartphone के पहले प्रॉब्लम के बारे में। तो आप लोग को ये वॉलपेपर दिख रहा होगा, ये वॉलपेपर बिल्कुल भी चेंज नहीं होगा, चाहे आप कुछ भी कर लो, आईआईटी करके कितना भी कुछ भी इसमें दिमाग लगा दो यार, ये वॉलपेपर आप चेंज नहीं कर सकते हो, ये परमानेंट यही वॉलपेपर रहेगा। हालांकि अगर आप वॉलपेपर सेक्शन में आप जाते हो तो वहाँ पे आपको बहुत सारे वॉलपेपर देखने को मिल जाएंगे, लेकिन उनमें से आपका कोई भी वॉलपेपर सेट नहीं होगा, जो कि सबसे बड़ी प्रॉब्लम है यार। कितना ख़राब वॉलपेपर लग रहा है, कहीं भी ले जाओगे सब यही कहेंगे कि ये तो वही फ़ोन है जो यूपी गवर्नमेंट की तरफ से मिला हुआ है। ये प्रॉब्लम मुझे सबसे ख़राब प्रॉब्लम लगा इस smartphone का। एंड यहाँ पे गाइस जैसे ही आप इस डिवाइस को चालू करोगे, मतलब स्टार्ट करोगे, पावर ऑन करोगे, आपको एक नोटिफिकेशन रिसीव होगा कि this device not a private, मतलब ये आपका प्राइवेट मोबाइल नहीं है, इसे कोई और कंट्रोल कर रहा है, जो कि मैं आपको वीडियो में आगे बताऊंगा। दूसरी सबसे बड़ी प्रॉब्लम कि ये smartphone आपका smartphone नहीं है। ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ? ये smartphone आपको तो मिल गया है, लेकिन अगर इसे कंट्रोल कोई और कर रहा है तो आप कैसे कह सकते हो कि ये smartphone आपका smartphone है? जब इस smartphone को आप डब्बे से बाहर निकालोगे, वहाँ पे अपने इन्फॉर्मेशन डालोगे, ईमेल आईडी डालोगे, लॉगिन करोगे, तो आपको एक नोटिफिकेशन रिसीव होगा कि this phone controlled by UP DESCO. अब यूपी डेस्को क्या है मैं आपको बता दूं, यूपी गवर्नमेंट के नीचे काम करने वाला एक एजेंसी है। इस एजेंसी का काम यह है कि एक करोड़ युवाओं को जो फ़ोन, tablet एंड लैपटॉप दिए जा रहे हैं उन सभी को कंट्रोल करने का काम है। मतलब आपके smartphone में कौन सा डाटा है, आप गूगल पे क्या सर्च कर रहे हो, यूट्यूब पे क्या सर्च कर रहे हो, आपके गैलरी में कौन-कौन सा फ़ोटो आपने रखा है, आपके कितने मोबाइल नंबर है इसमें, वो सब कंट्रोल कर पाएगा, सब देख पाएगा यूपी डेस्को। एंड इसी के साथ गाइस अगर यूपी डेस्को चाहे तो आपके smartphone का पासवर्ड भी चेंज कर सकता है या आपके smartphone को लॉक भी कर सकता है। जब हम यहाँ पे इस smartphone के सेटिंग में जाएंगे तो गाइस सेटिंग में जाने के बाद अदर डिवाइस सेटिंग में जाते हैं तो नीचे हमें दो ऑप्शन देखने को मिलता है। एक ऑप्शन में साफ-साफ बताया गया है कि admin can lock your phone and reset your password, मतलब एडमिन, यहाँ पे एडमिन कौन है? UP DESCO, UP DESCO agency. UP DESCO चाहे तो आपके smartphone का पासवर्ड रीसेट कर सकता है, आपको बिना बताए एंड आपके smartphone को लॉक कर सकता है। अगर यहाँ पे यूपी डेस्को ने आपके smartphone को लॉक कर दिया तो मतलब क्या है यार smartphone का होना। एंड यहाँ पे दूसरा ऑप्शन हमें देखने को मिलता है, admin can delete your all data. मतलब एडमिन यहाँ पे यूपी डेस्को चाहे तो आपके इस smartphone में जो आपने डाटा रखा है, चाहे वो फोटो हो, चाहे वो आपके मोबाइल नंबर हो, चाहे वो आपने यूट्यूब पे क्या कुछ सर्च करके रखा है, सब कुछ वो चाहे तो डिलीट कर सकता है। तो गाइज यहाँ पे अब आप मुझे बताओ, जब इस smartphone को कोई और कंट्रोल कर रहा है तो आप यहाँ पे कैसे कह सकते हो कि ये smartphone आपका है। एंड इसी के साथ एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम हमें और भी देखने को मिलती है, जो कि तीसरी एंड सबसे बड़ी प्रॉब्लम है। जब यहाँ पे आप इस smartphone के अंदर अपना ईमेल आईडी एंड पासवर्ड डाल के लॉगिन करते हो तो यहाँ पे यूपी गवर्नमेंट का एक ईमेल आईडी ऑटोमेटिक लॉगिन हो जाएगा एंड उस ईमेल आईडी को आप रिमूव भी नहीं कर सकते। मतलब इस smartphone के अंदर दो ईमेल आईडी रहेगा, एक आपका जो आपने इसके अंदर डाला होगा एंड यहाँ पे एक यूपी गवर्नमेंट का ईमेल आईडी जो कि ऑटोमेटिक लॉगिन हुआ रहेगा और उस ईमेल आईडी को आप रिमूव भी नहीं कर सकते। तो यही गाइस तीन बड़ी प्रॉब्लम मुझे लगी, मुझे लगा कि आपको ये प्रॉब्लम बताना चाहिए। आपको ये प्रॉब्लम कैसे लगे प्लीज़ यार अपनी राय कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। उम्मीद करता हूँ आपको छोटी सी वीडियो पसंद आई। पसंद आई तो प्लीज़ यार वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा, चैनल को भी सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मैं आप लोगों से मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। इस वीडियो में इतना ही।